हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल First Flight पे। मैं अनामिका आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम करेंगे BA third year DSC political science, जिसका नाम है Understanding Globalisation, जिसका आज हम यूनिट फर्स्ट करेंगे वैश्वीकरण और उसके आयाम। तो थोड़ा सा मैं आपको उसके सिनॉप्सिस बता देती हूँ कि कैसे कैसे आप अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो इसमें आप दोस्तों ऐसे कर सकते हैं, पहले आप अर्थ लिख दीजिए, उसके बाद आप आयाम लिख सकते हैं। इसके कितने आयाम है, तो मेनली फोर आयाम है इसके, डायमेंशंस है। फर्स्ट है आर्थिक, दूसरा है राजनीतिक, तीसरा है तकनीकी और चौथा है सांस्कृतिक। तकनीकी को आप प्रौद्योगिकी भी कह सकते हैं। उसका आप, उसके बाद आप लास्ट में करेंगे मूल्यांकन, यानी उसका सकारात्मक एवं नकारात्मक दोनों पक्षों को आप रखेंगे। और दूसरा फिर हम लास्ट करेंगे भारत और वैश्वीकरण, यानी वैश्वीकरण से भारत के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा है। तो चलिए सबसे पहले हम करते हैं डेफिनेशन। तो डेफिनेशन में क्या है, वैश्वीकरण से आशय है वस्तुओं, सेवाओं, पूंजी और विचारों का स्वतंत्र प्रवाह, यानी बेरोक टोक एक देश से दूसरे देश में पहुंचना। लेखकों ने इसे राज्यों के बीच आपसी जुड़ाव अथवा एक दूसरे पर निर्भरता का नाम दिया है। आप लोगों को भी पता है कि Globalisation की वजह से हम एक दूसरे पर डिपेंड हो गए हैं और उससे हमारे मतलब एक जो पूरा विश्व है वह एक ग्राम हो गया है, एक विलेज हो गया है। वैश्वीकरण के प्रमुख चार आयाम आप कह सकते हैं। जैसे अगर हम देखें तो पहला क्या है और इसमें क्या है, विभिन्न देशों के बीच वस्तुओं का स्वतंत्र प्रवाह, अर्थात बहुराष्ट्रीय कंपनियां जैसे एमएनसीज है, विश्व भर के बाज़ारों में बिना रोक टोक अपनी वस्तुएं बेच सकते हैं। राष्ट्रों के बीच सेवाओं अथवा व्यक्तियों का स्वतंत्र आवागमन हो रहा है। तीसरा देखते हैं आप कि राष्ट्र राज्यों के बीच पूंजी का प्रवाह, अर्थात एक देश के पूंजीपति दूसरे देश में पूंजी निवेश कर सकते हैं। तथा चौथा आप देखते हैं कि विचारों और संस्कृति का प्रवाह हो रहा है। उसके बाद हम देखते हैं डेविड हेल्ड और एंथोनी मैकेग्रा के अनुसार। तो मैकेग्रा क्या कहते हैं, मैकेग्रा कहते हैं कि वैश्वीकरण को एक ऐसी प्रक्रिया के रूप में मान्यता दी जा सकती है जिसके माध्यम से भूमंडलीय सामाजिक संबंधों और आदान प्रदान को अच्छी तरह से अंतर महाद्वीपीय और क्षेत्रीय क्रियाओं, अंतःक्रियाओं तथा शक्तियों के आदान प्रदान करने वाले नेटवर्क के रूप में बदला जा सकता है। तो इससे क्या इन्होंने मैकेग्रा ने क्या कहा है कि इससे मतलब वैश्वीकरण से जो पूरा विश्व है वो एक तरीके से एक विलेज हो गया है। तो यही इनका कहना है और ये एक मतलब सिमट कर रह गया है। उसके बाद वैश्वीकरण के कारण करते हैं तो फ्रीडमैन के अनुसार वैश्वीकरण ने व्यक्तियों, कंपनियों और राष्ट्र राज्यों के लिए यह सुलभ बना दिया है कि वे बहुत शीघ्र और तेज़ी से तथा बड़े सस्ते में सारी दुनिया के साथ संबंध साध सकते हैं, ऐसा फ्रीडमैन कहते हैं और ये सत्य भी है। अब देखते हैं वैश्वीकरण किन किन कारणों से बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुआ है। तो सबसे पहले तो टेक्नोलॉजी, दोस्तों प्रौद्योगिकी कारण जो है वो सबसे मेन है। पिछले करीब तीन दशकों में प्रौद्योगिकी में नाटकीय परिवर्तन आए हैं। सस्ती टेलीफोन सेवाएँ हो गई है, ईमेल, कंप्यूटर, जेट विमान, मतलब बहुत जल्दी डबल इंजन वाले जो वो है मतलब आप कह सकते हैं प्लेन, उसे बहुत जल्दी जा सकते हैं। इंटरनेट और बड़े बड़े सामुद्रिक जहाज़, जिनके कारण संसार के विभिन्न देश पहले की अपेक्षा ज़्यादा एक दूसरे के निकट आ गए हैं और ये सच भी है। अब व्यक्तियों और वस्तुओं की आवाजाही ज़्यादा सुगम और ज़्यादा मतलब सबल और शीघ्रगामी हो गई है। पूंजी, तकनीक, कच्चे पदार्थ, मशीनें, कारखाने, ये सारी वस्तुएँ जो है वो शीघ्रता से एक दूसरे से दूसरे देश में भेजे जा सकते हैं और दूसरे देश से अपने देश में लाए जा सकते हैं। उसके बाद हम करते हैं आर्थिक उदारीकरण और निजीकरण की नीति। दो, दोस्तों आपने देखा कि नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन फोर्टी फाइव में कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था और 1991 में सोवियत संघ का उसमें विघटन हो गया था। तो सोवियत संघ के विघटन और पूर्वी यूरोप से कम्युनिस्ट शासन के खात्मे के बाद समाजवादी अर्थव्यवस्था को बड़ा झटका लगा। ये मतलब ख़त्म ही हो गया एक तरीके से। समाजवादी अर्थव्यवस्था में क्या होता है तो सभी महत्वपूर्ण उद्योगों पर सरकार का, जो बड़े बड़े उद्योग होते हैं उस पर सरकार का स्वामित्व होता है। समाजवादी विचारधारा के पतन के बाद आपने देखा कि उदारीकरण का युग आया। जो देश नियंत्रित जो देश नियंत्रित आर्थिक प्रणाली पर निर्भर थे, मतलब वो एक तरीके से सिमटे हुए थे, उन्हें उदार आर्थिक नीतियाँ अपनानी पड़ी, यानी उनको अपने अर्थव्यवस्था को खोलना पड़ा। उदारीकरण के अंतर्गत उद्योगपतियों को किसी भी उद्योग व्यापार अथवा व्यवसाय में प्रवेश करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई और जिसमें केवल मतलब आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का रोल था वो क्या हो गया, ख़त्म हो गया और अब व्यक्तिगत विकास पर जोर दिया जाने लगा, जिससे लोगों ने मतलब बहुत सारे देश ने, कम्युनिस्ट देश ने क्या किया कि किसको अपनाया तो वैश्वीकरण यानी Globalisation को, और बड़े-बड़े उद्योग स्थापित किए। केवल कुछ को छोड़कर सभी क्षेत्रों को निजी उद्योगपतियों के लिए छोड़ दिया गया, मतलब प्राइवेटाइजेशन कर दिया गया। जैसे आप एग्जाम्पल में देखें तो एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और ये बहुत सारे देश हैं जिन्होंने आर्थिक नीतियाँ अपनाई। उसके बाद हम करते हैं लोकतंत्रीकरण। लोकतंत्रीकरण भी वैश्वीकरण का एक बहुत बड़ा कारण है। अगर मान लीजिए कि लोकतंत्र लोकतंत्र ही नहीं रहेगा किसी देश में, किसी देश की जनता अपने आप सरकार का चयन चयन नहीं कर सकती है, वहाँ डिक्टेटरशिप हो या मोनार्की हो, तो वहाँ पे Globalisation काम नहीं करेगा। तो Globalisation के लिए लोकतंत्रीकरण बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट पिलर आप कह सकते हैं।
तो लोकतंत्रीकरण साम्यवाद के विघटन से लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया को बल मिला। जो कम्युनिस्ट देश थे उसमें अब एक दलीय तानाशाही शासन समाप्त हो गया और वहाँ भी क्या हुआ, आर्थिक क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा स्वतंत्रता के वातावरण को बल मिला। आप देख रहे हैं कि 1990 के दशक में और भी कई देशों में अलोकतांत्रिक शासन की जगह लोकतांत्रिक सरकारों ने ले ली। जैसे दक्षिण अफ्रीका में अश्वेतों को अपनी सरकार चुनने का मौका मिला। हमारे पड़ोसी देशों को देख लीजिए तो सरकारें लोकतांत्रिक पद्धति से चुनी गई। 1991 में बेगम खालिदा जिया के नेतृत्व में बांग्लादेश में एक लोकतांत्रिक सरकार बनी। पाकिस्तान में बेनजीर भुट्टो के नेतृत्व में एक लोकतांत्रिक सरकार बनी। तो कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि 1980 और 1990 के दशक में लोकतंत्र का प्रसार बहुत ज़्यादा हुआ। उसके बाद दोस्तों हम करते हैं जो आपका मेन टॉपिक है वैश्वीकरण के आयाम। दोस्तों आयाम अच्छे से कर लीजिएगा क्योंकि इसमें से एक न एक या तो आर्थिक या राजनीतिक या सांस्कृतिक या तकनीकी, इन चारों में से एक न एक आयाम आपके एग्जाम में आ सकता है। तो वैश्वीकरण के आर्थिक आयाम को हम सबसे पहले कंसीडर करेंगे। तो फर्स्ट हम करते हैं वस्तुओं और सेवाओं का स्वतंत्र प्रवाह। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो डायमेंशन है मतलब आर्थिक मतलब वैश्वीकरण से जिसको सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुआ है, जो अफेक्टेड हुआ है, वो आर्थिक स्थिति लोगों की है और किसी देश की है। तो सबसे पहला हम करते हैं वस्तुओं और सेवाओं का स्वतंत्र प्रवाह हो गया है। किसकी वजह से? वैश्वीकरण की वजह से। आप देख रहे हैं कि विभिन्न देशों के बीच वस्तुओं, सेवाओं और पूंजी का स्वतंत्र प्रवाह देखने को मिलता है। विदेशी कंपनियाँ अन्य देशों के बाजारों में बिना रोक टोक अपनी वस्तुएँ या सेवाएँ बेच सकती है। आपने दे, आप देख सकते हैं कि जैसे हमारे देश में दिवाली होता है और होली के अवसरों पर आपने देखा कि दोस्तों हम देखते हैं कि दिवाली और होली के अवसरों पर आ, क्या होता है कि बिजली की लड़ियाँ और रंग बिरंगी पिचकारियाँ बनी तो चीन में है पर आकर्षित भारतीयों को कर रही है। इसे हम वस्तुओं की खुली आवाजाही भी कह सकते हैं। और आप देखते हैं कि चाइना से बहुत ज़्यादा हमारे देश में जो सामान है वो इम्पोर्ट किया जाता है, तो ये भी एक वैश्वीकरण का परिणाम ही आप कह सकते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक और विश्व व्यापार संगठन की भूमिका। <clears throat> इस डायमेंशन में हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक और विश्व व्यापार संगठन ये तीन महत्वपूर्ण संस्थाएँ हैं जो वैश्वीकरण की नीति को लागू करने का काम करती है। और वास्तव में विकसित जो विकसित देश है वो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ इन तीनों संस्थाओं का प्रयोग अपने आर्थिक हितों को पूरा करने के लिए उनसे ऋण लेती है।
पैसे लेती है और किसी देश में एमएनसीज़ को इस्टेब्लिश करती है, बहु जो मतलब विकसित देश कह सकते हैं आप। और वस्तुओं और सेवाओं का प्रवाह अब राज्यों की अपनी इच्छा पर निर्भर नहीं करता है, लोगों की डिमांड पर निर्भर करता है कि लोगों की डिमांड क्या है, उसी प्रकार से वो वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान करते हैं। उसके बाद हम थर्ड करते हैं पूंजी का स्वतंत्र प्रवाह। तो आर्थिक फैक्टर में ये सबसे, आर्थिक डायमेंशन में ये सबसे बड़ा फैक्टर है पूंजी का स्वतंत्र प्रवाह। वैश्वीकरण के कारण अब विदेशी निवेश पर कोई प्रतिबंध नहीं है। उदाहरण के लिए अगर हम देखें तो ब्रिटिश या अमेरिका, मतलब ब्रिटिशर्स या अमेरिका, भारतीय पूंजीपति विदेशी विदेशों में क्या करते हैं, भारत में पूंजी लगा सकते हैं। जो ब्रिटेन है और अमेरिका है वो भारत में लगाते हैं, अपना निवेश करते हैं, और भारतीय जो पूंजीपति है वो विदेशों में निवेश कर सकते हैं। इस दुनिया मतलब इस समय दुनिया में हजारों बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं जिनका संसार के लगभग एक तिहाई उत्पादों पर अधिकार है, और बहुत सारी जो कंपनियां हैं अपना माल तो एक दूसरे देश में बेचती है और उससे अर्जित मुनाफा क्या करती है, वो दूसरे देश के बैंकों में जमा कर देती है ताकि उनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट मिले, उस जो मूलधन है उसका प्रिंसिपल अमाउंट है उसका इंटरेस्ट मिले। उसके बाद हम करते हैं व्यक्तियों की गतिशीलता। तो आर्थिक फैक्टर में, आर्थिक डायमेंशन में आप व्यक्तियों की गतिशीलता देखते हैं। इसमें हम पढ़ेंगे कि व्यक्तियों का एक पहलू, मतलब वैश्वीकरण का एक पहलू यह भी है कि अधिक वेतन या मजदूरी मिलने पर लोग एक देश से दूसरे देश में आ जा सकते हैं, परंतु जिस मात्रा में आप देख रहे हैं कि पूंजी या वस्तुओं का प्रवाह हो रहा है उस मात्रा में लोगों की गतिशीलता दिखाई नहीं देती है। आप देख रहे हैं कि बहुत सारे जो साइंटिस्ट है और बहुत सारे डॉक्टर्स हैं वो इंडियंस हैं जो अमेरिका में रहते हैं, तो वो किस लिए, तो सिर्फ वो अर्निंग के लिए और अपने देश का नाम एक तरीके से कह सकते हैं वो करने के लिए वो वहाँ रहते हैं। इसमें मुख्य बाधा यह है कि हम देखते हैं कि लोगों का प्रवाह ज़्यादा नहीं है, तो इसमें मुख्य बाधा क्या है कि जो विकसित देश है या विकसित लोग हैं वो नहीं चाहते हैं कि कम विकसित राष्ट्रों के लोग उनके यहाँ आकर बस जाए, वो असभ्य मानते हैं एक तरीके से। उसके बाद हम करते हैं वैश्वीकरण का राजनीतिक आयाम। तो आप देख रहे हैं कि वैश्वीकरण के राजनीतिक आयाम में भी बहुत ज़्यादा डायमेंशन में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए हैं। फर्स्ट हम देखते हैं प्रभु सत्ता की अवधारणा को क्षति पहुंची है। अब देख रहे हैं कि राज्य की जो प्रभु सत्ता के संदर्भ में हम एक निश्चित राज्य क्षेत्र का जिक्र किया करते थे कि आ, मतलब इससे अभिप्राय है यह है कि राज्य की सीमाओं के अंतर्गत जो लोग रहते हैं वे उसके अधीन है, यानी जो लोग एक देश के अंदर रहते हैं तो वो एक प्रभु सत्ता मतलब एक स्वतंत्र कंट्री में निवास करते हैं। लेकिन प्रभुसत्ता की यह अवधारणा अब धुंधली पड़ गई है, मतलब जो गवर्नमेंट है वो प्रभुसत्ता यानी कि स्वतंत्र रूप से अपने नागरिकों के लिए कानून नहीं बना सकती है, क्योंकि जो एमएनसीज है, जो मल्टीनेशनल कंपनीज है, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, वो हमारे देश के नागरिक उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। चूँकि व्यक्ति के जीवन को नियंत्रित करने वाली सत्ता के रूप में राष्ट्र राज्यों के प्रभाव में बहुत ज़्यादा कमी आई है।
अब वो मतलब चाहकर भी एक कोई आ, कानून बनाना चाहते तो उनको कुछ मतलब कुछ कानून में अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आ, मतलब उनसे क्या करना पड़ता है, वार्तालाप बातचीत करनी पड़ती है। अब बहुत सी चीज़ें राज्य के नियंत्रण से परे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि सैटेलाइट संचार व्यवस्था में उनको कंसर्न करना पड़ता है, इलेक्ट्रॉनिक तरीक़ों से पैसा मांगने में मतलब नहीं मांग सकते वो बहुत जल्दी, या पैसा बाहर भेजना तथा सूचनाओं का आदान प्रदान ये व्यक्ति अपने आप कर सकता है, उनको गवर्नमेंट से परमिशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम करते हैं नेक्स्ट, सार्वभौमिक राजनीतिक संस्कृति का निर्माण। तो आप देख रहे हैं कि राजनीतिक संस्कृति मतलब कम्युनिस्ट दुनिया के विघटन के बाद लोकतंत्र के समर्थकों को ऐसा लगा कि अब अब हमारे देश में लोकतंत्र आ गया है, एक दलीय व्यवस्था का समापन हो गया है, तो अब आर्थिक क्षेत्र में भी उदार नीतियाँ चलाई जा सकती है, उनको ऐसा लगा। उन्होंने दुनिया भर में लोकतंत्रीय सरकारों की स्थापना और आयात की जाने वाली वस्तुओं पर लगाए जाने वाले करों को क्या कर दिया दोस्तों, समाप्त कर दिया या तो कम कर दिया, और शुल्क दरों को नीचा करने का बीड़ा उन्होंने उठाया। इसे उन्होंने लोकतांत्रिक बाजार का नाम दिया, अर्थात एक ऐसा बाजार जहां किसी भी वस्तु की कीमत उसकी गुणवत्ता और मांग के द्वारा निर्धारित होती है, ना कि उसकी क्वांटिटी के द्वारा, उसकी क्वालिटी के द्वारा निर्धारित की जा सकती है, उसकी डिमांड उसकी कितनी है। उसके बाद हम करते हैं राज्य के कल्याणकारी कार्यों में कटौती। आप देख रहे हैं कि राज्य जो कल्याणकारी कार्य करते थे उनमें कटौती आई है। जैसे आप देख सकते हैं कि बीसवीं सदी के तीसरे और चौथे दशक में इस अवधारणा को बल मिला है कि सभी के लिए रोजगार, शिक्षा और चिकित्सा सुविधाएं जुटाना राज्य का ही दायित्व था, ये पहले माना जाता था। बीमारी, बेकारी और बुढ़ापे की स्थिति में नागरिकों को राज्य की ओर से आर्थिक सहायता जुटाई जाए, ऐसा माना जाता था। यह एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श था, ऐसा कल्याणकारी राज्य में होता था। लेकिन अब देख रहे हैं आप कि मुक्त व्यापार की विचारधारा राज्यों के कल्याणकारी कार्यों में क्या हुआ है कि विघ्न उत्पन्न कर दिया है। अब जो है राज्य कुछ ही मामले में हस्तक्षेप मतलब विचार कर सकता है। जैसे आपने देखा कि ब्रिटेन के जो थैचर थे, जो प्रधानमंत्री, उनका मानना था कि बेरोजगारों को भत्ता देने के पक्ष में वो बिल्कुल नहीं थे। और आप देख रहे हैं कि वैश्वीकरण है तो उनका मानना था, तो वो हमारे मतलब हमारे देश में और बहुत सारे देशों के लोगों के जो नेता थे देश के, उन्होंने भी लागू कर दिया। तो इस प्रकार राज्यों के कार्यों में कमी आती गई और यह कहा जाने लगा कि राज्य का कार्य केवल शांति और व्यवस्था बनाए रखना है और बाहरी खतरों से लोगों को बचाना है और बाकी काम एम एन सीज वगैरह भी करती है। तो ये आपने एक फैक्टर देखा। उसके बाद वैश्वीकरण का प्रौद्योगिकी आयाम देखते हैं। प्रौद्योगिकी आयाम।
यानी टेक्नोलॉजिकल डायमेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो टेक्नोलॉजिकल आप देख रहे हैं कि टेक्नोलॉजी का कितना ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया है। तो इसमें हम फर्स्ट करते हैं नागरिक विमानन। इसमें हवाई यातायात सेवाओं में क्रांतिकारी परिवर्तन आए हैं। जो आप देख रहे हैं कि अब ड, मतलब डबल इंजन वाले मतलब ऐसे ऐसे जेट वाले वो आए हैं प्लेन्स आए हैं जिससे आप बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा दूरी तय कर सकते हैं। एक से अधिक इंजन और ऊँची गुणवत्ता वाले ईंधन के कारण लंबी दूरी की हवाई यात्राएँ भी अब मात्र कुछ घंटों में पूरी कर ली जाती है। जैसे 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 विमान सेवाएँ ज़्यादा से ज़्यादा देशों को एक दूसरे से जोड़ रही है वैसे वैसे माल ढुलाई यात्रियों का आवागमन सुलभ बहुत ज़्यादा सस्ता और सुलभ भी हो गया है। उसके बाद दूसरा हम करते हैं संचार और सूचना प्रौद्योगिकी। तो संचार और सूचना क्षेत्र में हुई प्रौद्योगिकी। तो दोस्तों हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा संचार और सूचना क्षेत्र में प्रगति हुई है। इस क्षेत्र की कुछ प्रमुख उपलब्धियाँ इस प्रकार है कि मोबाइल फ़ोन दरों में नाटकीय गिरावट आई है। अब मोबाइल सस्ते दामों में भी उपलब्ध हो गए हैं। मोबाइल द्वारा प्रदत्त सेवाएँ जैसे एम बैंकिंग, एम शिक्षा, मतलब एम बैंकिंग मतलब मोबाइल बैंकिंग हो गया है। एम शिक्षा मतलब शिक्षा आप कहीं से भी कहीं बैठे किसी भी देश से ले सकते हैं। और एम प्रशासन यानी प्रशासन भी आप देख रहे हैं कि जो कोरोना पेंडेमिक चल रहा था तो मोदी जी मतलब बहुत सारे उनके वो मतलब हो रहे थे विचार विमर्श कर रहे थे वो दूसरे देशों से भी और अपने देश से भी, तो वो एम फ़ोन के ज़रिए कर रहे थे। लंबी दूरी की अंतर्राष्ट्रीय सेवा और इंटरनेट सेवा, इंटरनेट और वेबसाइट सेवाओं द्वारा सभी प्रकार की जानकारियाँ, जैसे आप देख रहे हैं कृषि, व्यापार, वित्त, शिक्षा और चिकित्सा आदि से संबंधित जानकारी तत्काल हासिल की जा सकती है। मतलब बहुत जल्दी आप कहीं से कहीं पहुँच सकते हैं। किसके माध्यम से? तो वेबसाइट और प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी के माध्यम से। उसके बाद हम करते हैं दूरदर्शन। दूरदर्शन तो दोस्तों आप लोगों का बहुत फेवरेट होगा। जनसंचार के बदले परिदृश्य में दूरदर्शन अब सबसे बड़ा मीडिया नेटवर्क बन चुका है। भारत के दूरदर्शन प्रसारण की शुरुआत भारत में कब हुई थी? तो 15 सितंबर 1959 में हुई थी। उस समय मात्र शैक्षिक और विकास पर आधारित सिर्फ दो ही तीन टॉपिक्स फेमस थे। पहले के टाइम में शैक्षिक और विकास पर आधारित कार्यक्रमों का ही प्रसारण होता था। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि दूरदर्शन और केबल के सैकड़ों चैनल हैं जो जागरूकता फैलाते हैं, सांस्कृतिक धरोहर को सहेजने का काम करते हैं, खेलों को बढ़ावा देते हैं। आप देख रहे हैं कि आईपीएल और बहुत सारे मतलब वर्ल्ड मतलब ये ओलंपिक्स वगैरह हो रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि एक दे, देश दूसरे देश में बहुत ज़्यादा मतलब उनका कल्चर भी फैल रहा है, उनकी मतलब जो भी उनके जो भी उन्होंने मतलब अचीवमेंट्स किए हैं वो दूसरे देशों को पता चल रहा है।
और मनोरंजन, सूचना और शिक्षा को भी बहुत ज़्यादा ये अग्रसर कर दिया है किसने, दूरदर्शन ने। उसके बाद हम करते हैं वैश्वीकरण के सांस्कृतिक आयाम। तो दोस्तों सांस्कृतिक आयाम भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आपके एग्ज़ाम में आ सकता है। तो वैश्वीकरण के पश्चिम के पूंजीवादी आदर्शों और उपभोक्तावादी संस्कृति को बढ़ावा मिला है। इसे आप देख रहे हैं कि मैकडोनाल्डीकरण हो गया है। दुनिया उपभोक्तावादी संस्कृति को बढ़ावा, मतलब दुनिया में क्या हो रहा है कि दुनिया भर में जीन्स का पहनावा युवक और युवतियों की पहली पसंद बन गई है। अब आप देख रहे हैं कि सूट सलवार बहुत कम लोग पहनते हैं और जीन्स को लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा आप संस्कृ-, सांस्कृतिक परिणाम आप देख सकते हैं। आप ये भी देख सकते हैं कि फास्ट फूड कल्चर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है इसका। पश्चिमी देशों विशेषकर अमेरिका में जो मतलब भागदौड़ की ज़िंदगी थी वो अब इंडिया में भी आ गई है। वैश्वीकरण का एक सांस्कृतिक आयाम ये भी है कि इंटरनेट, टीवी और सैटेलाइट ने सांस्कृतिक दूरियाँ समाप्त कर दी है और हमारे खान पान, हमारे जीवन मूल्यों और सोचने समझने के तरीकों में भारी बदलाव आ गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि पश्चिमी का सांस्कृतिक वर्चस्व बढ़ा है। मतलब पश्चिमीकरण को हमने हमारे मतलब जो देश है वर्ल्ड में आप कह सकते हैं कि वर्ल्ड का पश्चिमीकरण हो गया है, यानी वेस्टर्नाइजेशन बहुत ज़्यादा फैला है, जिसे सांस्कृतिक साम्यवाद आप, साम्राज्यवाद आप कह सकते हैं। विश्व स्तर पर साम्राज्यवादी मूल्यों के छा जाने की संभावना प्रबल हो गई है। छोटे और गरीब देशों की संस्कृति, सभ्यता व बोलचाल की भाषा संकट में आप थोड़ा बहुत कह, कह सकते हैं कि छोटे देश में भी बड़े देश का मतलब पश्चिमीकरण हो गया है छोटे देशों का, तो ये एक संकट की स्थिति उत्पन्न कर सकता है। सांस्कृतिक प्रभाव एक पक्षीय नहीं होता। दोस्तों आप देख रहे हैं कि जैसे हम अमेरिका की, ब्रिटेन की नीली जीन्स, अमेरिका के मैकडोनाल्डीकरण को हम अपना रहे हैं, अडॉप्ट कर रहे हैं, तो हमारे देश के भी बहुत सारे कल्चर को उन्होंने अडॉप्ट किया है। ये एक तरफा नहीं होता है। जैसे आपने देखा है कि ये पूरी दुनिया इससे सिमट कर छोटी हो गई है। सैटेलाइट तकनीक ने विभिन्न देशों की संस्कृति को विकसित कर इन्हें विश्वव्यापी जनसमूह तक पहुंचाने का काम किया है। और उदाहरण के लिए अगर आप देखें तो भारत की अगर कालीनों की बात करें, खादी के कुर्तों, सिल्क व रेशमी ये कपड़े और व्यंजनों की मांग ब्रिटेन, अमेरिका, जर्मनी, जापान इन सब देशों में बढ़ा है। भारत का मसाला डोसा, चीन का सिंक कबाब, नूडल्स, ये सारे पश्चिमी जगत में क्या हुआ है, बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुआ है। तो ये हम देख रहे हैं दोस्तों कि पश्चिमीकरण का मतलब वर्चस्व है, पश्चिमीकरण हुआ है, लेकिन हम देख रहे हैं कि हमारे कल्चर को भी दूसरे देशों ने अडॉप्ट किया है। ब्रिटेन और अमेरिका में बनाई गई अनेक फिल्में, अंग्रेजी फिल्में भारत समेत अनेक देशों में प्रदर्शित की जाती है। साथ ही भारतीय शास्त्रीय जो संगीत है, क्लासिकल म्यूज़िक है, वो अनेक देशों में पसंद किया जा रहा है। अमेरिका हो गया, उसके बाद ब्रिटेन हो गया, जापान, इन सभी देशों में। उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि वैश्वीकरण का हम मूल्यांकन कैसे करेंगे। तो मूल्यांकन में आप लिखोगे सकारात्मक परिणाम और नकारात्मक परिणाम। तो सकारात्मक देखते हैं दोस्तों कि वैश्वीकरण के बहुत सारे सकारात्मक परिणाम देखने को हमें मिलते हैं। जैसा फर्स्ट तो हम देखते हैं आर्थिक विकास और खुशहाली। वैश्वीकरण से उद्योगों की प्रतियोगी क्षमता बढ़ी है। अब उद्योगपति विश्व अर्थव्यवस्था का हिस्सा बन बनना चाहते हैं। वे नई नई वस्तुएं उचित मूल्यों पर उपभोक्ता उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराना चाहते हैं और वैश्वीकरण नई तकनीक और नए विकास का मार्ग खोलता है। इससे आर्थिक विकास में तेजी आई। अब छोटे मोटे देश के जो उद्योगपति है वो भी चाहते हैं कि वो Globalisation के तहत वो वर्ल्ड लेवल पे व्यापार को बढ़ाए और उनका मतलब उपयोग करे, अच्छे लेवल पे उनका डेवलपमेंट करे। उसके बाद वैश्वीकरण से राष्ट्रों के बीच जुड़ाव हुआ है, ये भी हम आ, आ, नहीं मतलब इसको भी हम आ, न, वो नहीं कर सकते नज़रअंदाज कि वैश्वीकरण से राष्ट्रों के बीच जुड़ाव हुआ है। जैसे आप देख रहे हैं कि सूचना और संचार तकनीक में हुई प्रगति से राष्ट्रों और व्यक्तियों के बीच आपसी जुड़ाव बढ़ा है। हर राष्ट्र का शीर्ष जो संसार के साथ एक जो राष्ट्र है वो संसार के साथ मतलब पूरे विश्व के साथ एकीकरण देखने को उसका मिलता है। मतलब पूरा विश्व आप कह सकते हैं कि एक ग्राम हो गया है। मानवाधिकारों की रक्षा और गरीबी जैसे समस्याओं का निराकरण अब अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के द्वारा किया जा सकता है। राष्ट्र जैसे राष्ट्र राज्य तो पर्यावरण को आ, में हुई क्षति को भी रोक पाने में असफल रहे हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं जैसे आप यूएन देख रहे हैं, यूएनओ, तो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा इस दिशा में प्रभावी कदम उठाए गए हैं। तो हम देख रहे हैं कि वैश्वीकरण से राष्ट्रों के बीच बहुत ज़्यादा जुड़ाव हुआ है और पूरा जो वर्ल्ड है वो एक विलेज बन गया है। उसके बाद थर्ड हम देखते हैं विश्वव्यापी नागरिक समाज का उदय। नागरिक समाज के अंतर्गत सभी गैर सरकारी संगठन और दबाव समूह, इसमें आप दोस्तों एनजीओज़ को ले सकते हैं, नॉन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को, ये शामिल है। इनका बड़ी तेज़ी से विकास हुआ है वैश्वीकरण के तहत। इनके द्वारा चलाए गए जो जन आंदोलन है यह दर्शाते हैं कि नागरिकों में राज्य की भूमिका और उसके कार्यों के प्रति कितना असंतोष है। जैसे दोस्तों आप देखते हैं कि कोई कानून बनता है तो कोई कानून कैसे बनता है, तो जैसे हमें कुछ नीड है किसी कानून की, मान लीजिए महिला के अधिकारों की कानून के संरक्षण की आवश्यकता है, महिला के अधिकारों के संरक्षण के लिए हमें कानून चाहिए, तो सबसे पहले हम कुछ ग्रुप मिलकर आवाज़ उठाएंगे कि हमें कानून चाहिए इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे। तो फिर क्या होगा, वो जो एन जी ओज़ है वो हमारे बातों को क्या करेंगे, आगे पहुंचाएंगे और तब ये पहुंचेगा हमारे गवर्नमेंट के कानों तक और उसके बाद इस पर विचार विमर्श होगा, फिर लोकसभा में, राज्यसभा में एंड लास्ट में राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर करेंगे और फिर हमारे बीच आएगा वो कानून बनकर और उसके बाद फिर हम फीडबैक देंगे कि ये कानून अच्छा है या बुरा है। तो ये सारे जो काम होते हैं वो उसमें एन यानी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन की बहुत बड़ी भूमिका होती है जो किस Globalisation की वजह से बढ़ा है। और ये जो है मतलब ये जो Globalisation है, इनके दो मतलब जो ये चलाए जाते हैं वो जन आंदोलन यह दर्शाते हैं कि नागरिकों में राज्य की भूमिका और उनके कार्यों के प्रति कितना असंतोष है। हम किसी भी जो हमें पसंद नहीं है कानून, उसके प्रति हम अपनी इच्छा व्यक्त कर सकते हैं और वो गैर सरकारी जो संगठन है वो सरकार तक पहुंचाने में हमारी हेल्प कर सकते हैं। हम स्वैच्छिक संस्थाओं के नाम से भी उन्हें बुलाते हैं। किसको? गैर सरकारी संगठन को। संचार साधनों और प्रौद्योगिकी के विकास से क्या हुआ है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अब हजारों गैर सरकारी संगठन कार्यरत है। पर्यावरण और जैविक विविधता की रक्षा के लिए विश्वव्यापी स्तर पर एक आंदोलन चलाया गया था और यह एक विलक्षण किस्म का आंदोलन था जिसमें विभक्त मानव समाज को एक साझे मंच पर, जैसे हम देखते हैं कि मानव समाज अलग-अलग धाराओं में विभाजित है, तो उसे एक जगह जुट करने में इसकी भूमिका बहुत बड़ी थी। और ये जो आंदोलन चला था पर्यावरण और जैविक विविधता की रक्षा के लिए जो आंदोलन चला था, यह आंदोलन ना कोई आ, मतलब इसमें ना कोई जाति, ना कोई वर्ग, कोई मजहब, कुछ नहीं था, कोई ख़ास देश नहीं था। इसमें सबको सिर्फ एक ही मुद्दे पर संघर्ष के लिए प्रेरित किया गया और यह मुद्दा था क्या, तो सभी जीवित प्राणियों का बचाव, वे चाहे जन्म ले चुके हैं या अभी अजन्मे, इन सब का क्या करना है दोस्तों, संरक्षण करना है। उसके बाद हम करते हैं विदेशी विदेश पूंजी का विदेशी पूंजी का सीधे निवेश। तो वैश्वीकरण विदेशी पूंजी निवेश का मार्ग खोलता है। आप देख सकते हैं कि हमारे देश में बहुत सारी एम एन सीज कंपनी कंपनियां हैं जो विदेशियों द्वारा स्थापित की गई है। यह विकासशील देशों के लिए अति आवश्यक है। विदेशी निवेश तीन रास्तों से हमारे कंट्री में आ सकता है। पहला है कि सीधे निवेश, या तो वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करे, या दूसरा रास्ता है शेयर बाज़ार, जो हमारी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उसके साथ वो शेयर कर ले। और तीसरा रास्ता है विदेशों से मिलने वाला ऋण। जैसे हम अपना जो अपना अगर हम मान लें कि हम अपना वेल्थ दूसरे देश में लगाते हैं तो उससे जो इंटरेस्ट मिलता है उससे हम हमारा मतलब पूंजी निवेश हो सकता है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं। विकासशील देशों ने उदार नीतियाँ अपनाई हैं। बहुत से उद्योगों की स्थापना के लिए अब उद्योग लाइसेंस भी ख़त्म कर दिया है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा रुकावट आ जा रहा था। उसके बाद हम करते हैं वैश्वीकरण की कमियां। अब इसमें दोस्तों जैसे हम देखते हैं कि हर जो फैक्टर है उसके दो वेज होते हैं, तो इसके एक फ़ायदे हैं तो नुकसान भी बहुत ज़्यादा है। तो वैश्वीकरण की कमियां हैं, प्रतिकूल प्रभाव आप कह सकते हैं। तो पहला देखते हैं सामाजिक आर्थिक कल्याण को क्षति पहुंचा है। अब देख रहे हैं कि वैश्वीकरण से रोजगारों में कमी और आय में असमानता की स्थिति उत्पन्न हुई है, ये हम नकार नहीं सकते हैं। अमीर और अमीर क्या हुआ है और अधिक अमीर होते जा रहे हैं और गरीब और अधिक गरीब हो गए, असमानता उत्पन्न हो गई है। लोग चा अब लोग चाहेंगे किसी कंट्री के जो आ, मतलब पब्लिक है वो क्या चाहेंगे कि सरकार उनको उनके लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास आदि की सुविधाएँ जुटाए।
गरीब किसान क्या चाहेंगे कि खाद, कीटनाशक और ऐसी तमाम चीज़ों के भाव कम से कम हो। इसके लिए राज्य की ओर से आर्थिक सहायता ज़रूरी है। परंतु वैश्वीकरण और मुक्त व्यापार की व्यापार की विचारधारा सरकार को सामाजिक सुरक्षा और सार्वजनिक कल्याण के मार्ग से पीछे हटने पर विवश करती है। हमने पहले ही पढ़ा कि अब कल्याणकारी राज्य की जगह हस्तक्षेपकारी, न्यूनतम हस्तक्षेपकारी ने उसका रास्ता ले लिया है। तो ये एक इम्पैक्ट गलत पड़ता है जो देश के लिए खतरा उत्पन्न कर सकता है। स्वास्थ्य सेवाओं में कमी तथा शिक्षा व अन्य कल्याणकारी कार्यों में कटौती से समाज के कमज़ोर वर्गों का जीवन दुष्कर हो गया है। कल्याणकारी राज्य पहले था दोस्तों, तो पहले वो हर फैक्टर पे ध्यान देते थे, लेकिन अब क्या एम एन सीज़ के आने से कुछ उनमें हस्तक्षेप हो गया है, तो इससे भी इम्पैक्ट गलत पड़ा है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला है। आप देख रहे हैं कि वैश्वीकरण का एक बहुत बुरा जो पहलू है वो है अंतर्राष्ट्रीय अपराध तेज़ी से बढ़ना। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि अल अलकायदा जो ग्रुप है, जो बहुत बड़ा आतंकवादी संगठन है और जिसके संस्थापक ये बहुत बड़े जो ये थे, इनका नाम आप कह सकते हैं कि बहुत बड़े ही ये बहुत भयंकर कह सकते हैं आप कि इनका नाम ओसामा बिन लादेन, जो लोग सुनकर ही डर जाते हैं। तो इनके मतलब अलकायदा का ग्रुप बहुत बड़ा है और इनको प्रशिक्षण दिया जाता है दोस्तों, इनको ट्रेनिंग दिया जाता है, जहाँ नौजवानों को हिंसात्मक कार्रवाइयों के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। और आप देख सकते, मतलब अगर हम हिस्ट्री में देखें तो इलेवन नाइन इलेवन की जो घटना हुई थी, जो अमेरिका में हुई थी टू थाउजेंड वन में, इलेवन सितंबर टू थाउजेंड वन में, उसको उसमें क्या हुआ था तो अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ था और ये न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हुआ था, जिसको अमेरिका अभी तक नहीं भुला पाया है। बहुत ज़्यादा इसमें लॉस हुआ था अमेरिका का। संचार, और आप देख रहे हैं कि संचार और यातायात साधनों की तरक्की की वजह से खतरनाक अपराधी गिरफ्तारी जो है वो बचने के लिए तुरंत क्या करते हैं, सुरक्षित ठिकानों पर पहुँच जाते हैं, वो तुरंत कॉन्टेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम करते हैं वैश्वीकरण के विरुद्ध प्रदर्शन। वैश्वीकरण का वर्तमान अनुभव विकासशील देशों के लिए उत्साहजनक नहीं रहा है। विश्व स्पष्ट रूप से संपन्न और विपन्न, यानी अभी जो हमने पढ़ा गरीबी और अमीरी में बट गया है। हम देख रहे हैं कि जो वैश्वीकरण के दुष्परिणामों के कारण विकासशील देशों में अनेक संगठन और लोग अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं तथा विश्व व्यापार संगठन के विरुद्ध आंदोलन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। उसके बाद हम करते हैं गरीब देशों के लिए खुले व्यापार के खतरे। अब हम देख रहे हैं कि खुले व्यापार में या बाज़ार आप कह सकते हैं, देश जो है वो सस्ता माल बनाएगा, उसकी विजय होगी। जो देश, जैसे Globalisation है तो इसमें जो देश आप देख रहे हैं कि आप बाज़ार जाते हैं, जो सस्ती चीज़ें होती है और अच्छी होती है क्वालिटी वाली, वो आप ख़रीदते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो देश सस्ता और अच्छा टिकाऊ सामान बनाएगा उसकी विजय होगी। और स्वाभाविक ही है कि अमेरिका, जापान, जर्मनी, चाइना, अन्य विकसित जो देश है, जो कंपनियाँ हैं, उनको वैश्वीकरण का लाभ होगा, क्योंकि यही कम दामों में अच्छी चीज़ें उपलब्ध कराएंगे। सस्ता माल वही बना सकता है जो देश विकसित है। और जो विकसित तकनीक अपनाएगा, या आप कह सकते हैं कि जो श्रमिक न केवल कार्यकुशल हो बल्कि अनुशासित भी हो, वही मतलब वैश्व वैश्विक स्तर पे क्या करेगा, कमाएगा अच्छे से। और जो देश कच्चे माल, कपास, चमड़ा, तेल और ज़मीन से पैदा होने वाली चीज़ों को लगाएगा अपने मतलब रॉ मटेरियल के रूप में अपने इंडस्ट्री में, तो वो देश क्या करेगा, ज़्यादा Globalisation उसका ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगा, उसको लाभ होगा, उसका बेनिफिट होगा। पर हम देख रहे हैं कि इसका फ़ायदा तो सिर्फ ज़्यादातर क्या हो रहा है कि डेवलप्ड जो कंट्री है उनको ही मिल रहा है, भारत जैसे देशों को ज़्यादा नहीं मिल रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। उसके बाद हम देखते हैं भारत और वैश्वीकरण। तो वैश्वीकरण ने भारत को भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट किया है। आपने देखा कि भारत ने सन 1991 में वैश्वीकरण को अपनाया, जिसकी प्रक्रिया काफ़ी तेज़ हो गई बाद में। और अभी हम देख रहे हैं कि वैश्वीकरण बहुत ज़्यादा ही तेज़ हो गई है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया। इसके बाद से विभिन्न क्षेत्रों में विदेशी निवेश और विदेशी प्रौद्योगिकी का प्रभाव बढ़ा। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियां भारतीय अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में तेज़ी से पांव पसारने लगे। एमएनसीज वगैरह बहुत ज़्यादा लगने लगी, डेवलपमेंट होने लगा। सरकार ने अनेक वस्तुओं के आयात पर जो मात्रात्मक कर था उसे क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। यानी जैसे दस किलो सामान है तो उसका अलग टैक्स लगेगा, पाँच किलो गुड्स है तो उसका अलग लगेगा, यानी उसकी मात्रा के आधार पे टैक्स था तो उसे हटा दिया। और आयात शुल्क की दरें भी कम कर दी। क्यों? क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा कहीं ना कहीं कंपटीशन बढ़ेगी और लाभ आप कह सकते हैं कि लाभ होगा बहुत ज़्यादा। अप्रैल टू थाउजेंड वन को लगभग सात वस्तुओं पर से सात सौ वस्तुओं पर से मात्रात्मक बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों, सात सौ वस्तुएं उस पे से मात्रात्मक प्रतिबंध को हटा दिया गया था। और इस पे से क्या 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 सूची हम किस किस पे से हटाया गया था, तो कुछ को यहाँ सूचीबद्ध कर किया है मैंने, जैसे गेहूँ, चावल, दूध, दूध से बनी चीज़ें, कॉफ़ी, चाय, नारियल तेल, फल, सब्जियाँ, ऑटोमोबाइल, मोटरसाइकिल बने हुए जितने भी मतलब कपड़े थे उन पे से क्या कर दिया तो जो टैक्स था, जो मात्रात्मक क्वांटिटी टैक्स था उसे रिमूव कर दिया। उसके बाद वैश्वीकरण के प्रभाव को देखते हैं इंडिया में। तो वैश्वीकरण का लाभ सबसे पहले देखेंगे तो वैश्वीकरण के प्रमुख बहुत सारे लाभ हैं, लेकिन हम चार लाभों की यहाँ पे चर्चा करेंगे। पहला है वैश्वीकरण नई तकनीक और नए बाजार में प्रवेश का मार्ग खोलता है। दोस्तों इससे नई नई टेक्नोलॉजी मिलती है लोगों को और नए नए बाजार मिलते हैं, लोग मिलते हैं, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा जो विकासशील देश है या जो भारत है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जा सकता है। दूसरा हम करते हैं वैश्वीकरण विदेशी पूंजी निवेश का मार्ग खोलता है। यह विकासशील देशों के लिए यानी भारत जैसे देशों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विदेशी निवेश तीन रास्तों से हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, उसके बाद शेयर बाज़ार और उसके बाद जो इंटरेस्ट से है उससे मिलता है। उसके बाद थर्ड करते हैं विदेशी बैंक खुले जाने से बैंकिंग और वित्तीय क्षेत्रों की क्षमता बढ़ी है। अब वो ऋण ले सकते हैं, जो विकासशील देश है वो उनसे ऋण ले सकते हैं और बहुत कम इंटरेस्ट पे उनको मिल जाता है। उसके बाद करते हैं सूचना और संचार क्षेत्रों में हुई प्रगति ने लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं में तेज़ी ला दी है और 12 अक्टूबर 2005 को भारत में सूचना का अधिकार लागू हो गया है और इस सूचना के अधिकार के इस कानून को लागू होने से आम लोगों को सरकारी विभागों से सूचनाएँ हासिल करने की वो ताकत भी मिल गई। अब हम दोस्तों ये जान सकते हैं कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, क्यों कर रही है, इसका हमारे ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। वो आरटीआई आप राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत आप जानकारी पा सकते हैं। उसके बाद वैश्वीकरण का विरोध भी हुआ, यानी उसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी आप देखते हैं देखते हैं। तो वैश्वीकरण का अर्थ है पूंजी और उद्योगों का निजीकरण, उसमें प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन हो जाता है दोस्तों बड़े बड़े उद्योगों का। निजीकरण से आर्थिक असमानताएं बढ़ती है, अमीर बहुत ज़्यादा अमीर हो जाते हैं और गरीब गरीब ही रह जाते हैं। किसानों से उनकी ज़मीनें छीन कर क्या होती है, कारखाने, बहुत बड़े बड़े कारखाने बनाए जाते हैं और इससे प्राइमरी जो सेक्टर है उसका बहुत ज़्यादा मतलब वो नीचे गिर गया है और टेक्नोलॉजी के उससे डेवलपमेंट से क्या हुआ है, इंडस्ट्रीज़ का बहुत ज़्यादा विकास हुआ है। उसके बाद दूसरा देखते हैं कि संसाधन, तो संसाधन कम हो जाने की वजह से राज्य द्वारा कल्याणकारी मदों जैसे शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य, आवास आदि में कटौती की जा रही है, क्योंकि अब क्या है, रिसोर्सेस हमारे पास लेस है बट पॉपुलेशन क्या है, मोर है, तो हमें उसी रिसोर्स से हमें अपने जो हमारी ना जनता है उसका जो भी उसकी आकांक्षा है वो पूरी करनी पड़ेगी। तो ये इससे क्या हुआ है, तो गरीब लोगों का जीवन दुष्कर होता जा रहा है। और थर्ड देखते हैं हम, तो नई प्रौद्योगिकी से उत्पादन तो बढ़ा है, रोज़गार लेकिन रोज़गार नहीं बढ़ा है, क्योंकि गरीब देशों में श्रमिक भारी संख्या में उपलब्ध है, पर नई प्रौद्योगिकी ने उन्हें फालतू बना दिया है। इससे बेरोज़गारी में वृद्धि हुई है। आप देख रहे हैं कि बड़ी बड़ी मशीनें आ गई है, जिससे अब लेबर श्रम को मतलब ह्यूमन श्रम को, लेबर को बहुत कम कर दिया गया है। उसके बाद हम करते हैं फोर्थ, वैश्वीकरण की नीति देश के प्रभुसत्ता के लिए खतरा बनती जा रही है। अब भारत की नीतियाँ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक, विश्व व्यापार संगठन और बहुराष्ट्रीय कंपनियों के हितों के अनुरूप बनाई जा रही है। और उसके बाद फिफ्थ हम करते हैं अपने आक्रामक विज्ञापन के कारण। देखते हैं आपकी टीआरपी बढ़ाने के लिए कैसे कैसे एडवर्टीजमेंट किए जाते हैं। और वो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ मेज़बान देशों के उपभोग के तरीकों में बदलाव ला रही है। लोग उधर क्या हो जाते हैं, मोबिलाइज हो जाते हैं वो एडवर्टीज़मेंट देखकर, और लोग गलत प्रोडक्ट खरीद लेते हैं। कई बार वे लोगों को अनावश्यक वस्तुएँ खरीदने के लिए भी प्रेरित करते हैं और कायदा के आ, मतलब और फ़ायदे के लिए अनुचित तरीके अपनाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए मतलब ये कंप्लीट हो गया आपका वैश्वीकरण और उसके आयाम यानी Globalisation और उसके डायमेंशंस। तो ये आप अच्छे से कर लीजिएगा क्योंकि फर्स्ट एंड लास्ट टॉपिक से बहुत क्वेश्चंस आते हैं और डायमेंशंस तो बहुत अच्छे से ही कर लीजिएगा, इसका इम्पैक्ट भी कर लीजिएगा और भारत पे क्या इम्पैक्ट पड़ा वो भी कर लीजिएगा अच्छे से। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आप एग्ज़ाम का प्रिपरेशन अच्छे से कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तो आपका अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।